हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं shahi paneer, वो भी घर पे रेस्टोरेंट जैसा। 300 का पनीर पचास रुपये दूध में आज रेडी हो जाएगा। तो चलो चलते हैं बनाने के लिए। आ, उससे पहले आप सबका स्वागत है बेबी होम किचन में। आप देख रहे हैं बेबी होम किचन। हमारा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। हमने तेज़ पत्ता, काली इलायची और जीरा और उसको क्या कहते हैं दालचीनी, ये सारे मैंने उसमें डाल दिया है। तेल में गर्म हो गया था। और प्याज, टमाटर, मिर्च ये सारे मैंने तेल में डाल दिए। थोड़े से काजू डाल दिए हैं टेस्ट के लिए ना। shahi paneer बना रहे हो, काजू ना डालें ऐसा हो ही नहीं सकता है। और ये सब तेल में डाल के फ्राई कर लेंगे, मतलब फ्राई बोले तो पका लेंगे अच्छे से। थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि ये टमाटर प्याज जो हैं अच्छे से गल जाएं, तो मिक्सी में पीसने में आसानी रहेगी। तो ये सारे हम पका लेते हैं, थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं। उसके बाद में इसमें डालेंगे पानी। तो थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे फ्रेंड, क्योंकि ये अभी गल नहीं रहे, पानी से अच्छे से ये पक जाएंगे और गल जाएंगे, पीसेंगे तो अच्छे से पीस जाएंगे। तो पानी डाल के इसको ढक के दो मिनट के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड हमने दो मिनट के लिए रख दिया था और पानी अच्छे से हाई फ्लेम में रखा था, तो पानी जल चुका है फ्रेंड। ये टमाटर वगैरह सब गल चुके हैं। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे, इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के लिए इसलिए रखेंगे क्योंकि फ्रेंड गरम मिक्सी में पीसेंगे तो आ, सही से आ, क्या होता है <laughs> तो गरम नहीं पीस सकते हैं। तो मैंने इधर वो ठंडा हो रहा है तब तक हमने डाला यहाँ पे कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल, दो चम्मच घी। घी इसलिए डालें क्योंकि shahi paneer बना रहे हैं ना। तो जो हमने पनीर रखा था हमारे यहाँ ढाई सौ ग्राम पनीर था, ढाई सौ ग्राम पनीर था, तो मैंने वही बनाया है। क्योंकि मैंने एक दिन बनाया था, उसका वीडियो नहीं बनाया, तो हस्बैंड को हमारे इतना पसंद आया फ्रेंड कि उन्होंने दोबारा से आ, रखा था जो ढाई सौ ग्राम, तो उसका बनवाया। तो देख सकते हैं फ्रेंड ये हमारा जो पनीर है अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो ये हमने दूध ले लिया है, एक गिलास है दूध, इसको अच्छे से मैंने गरम कर लिया है। इसी गरम दूध में ये जो हमारे पनीर के टुकड़े हैं जो पक चुके, फ्राई हो चुके हैं, इसी में डाल देंगे। दूध में इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि फ्रेंड अच्छे से और ये सॉफ्ट हो इसका पनीर, वरना आपके आप डालना चाहें तो दूध में डाल सकते हैं, वरना नहीं डाल सकते। फिर हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल था, उसी में और तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद में जीरा डालेंगे और तेज़पत्ता डालेंगे। इन सबको डाल के जो हमने वो पेस्ट ठंडा होने के लिए रखा था ना, उसको ठंडा होके मैंने पीस दिया है। तो वो सारा काजू वाला जो टमाटर वगैरह था वो सारा पीस के मैंने इसमें डाल दिया है फ्रेंड। तो अब ये हम ऑयल में डाल देंगे, इसको अच्छे से पकने देंगे, मिला देंगे ताकि ये लगे नहीं, क्योंकि ये लगने लगता बहुत जल्दी है। तो ये लग रहा है ना मसाला बिल्कुल shahi paneer का कितना अच्छा लग रहा है, ऐसे भी देखने में अच्छा लग रहा है। और ये पका हुआ था तो ज़्यादा देर इसको नहीं पकाएंगे।
तो ये तब तक पक रहा है, तब तक इसमें हमने जो घर की आज डेढ़ लीटर दूध की मलाई थी वो हमने ले ली है। उसी मलाई में थोड़ा सा खोया डाल दिया है। shahi paneer है तो सब कुछ डालूँगी तो भी तो टेस्टी बनेगी। तो मैंने उसको अच्छे से खोया को मिक्स किया, मिक्स करके हमने इसमें कढ़ाई में जो मसाला हमारा पक रहा था उसी में डाल दिया और डाल के अच्छे से फेंट देंगे ताकि ये जो मलाई वगैरह है अच्छे से मिक्स हो जाए फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारा वीडियो कैसा लगता है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोग हमारा वीडियो कहाँ से देखते हैं? तो मैंने थोड़ा सा डाला है लाल मिर्च क्योंकि हरी मिर्च मैं डाल चुकी थी। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, ये सारे मसाले डाल के मिक्स कर देंगे। ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि ढाई सौ ग्राम ही हमारा पनीर है तो इसलिए ज़्यादा नहीं मसाला थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे। तो मेरे सारे मसाले रख दिए हैं और बहुत तेज़ मतलब इसको ढक के इसलिए पकाएँगे मसाले के क्योंकि ये बहुत फुदकता है बोले तो तो छींटे वीटे पड़ के जल सकते हैं तो इसलिए फ्रेंड रिस्क मत लें, इसको ढक के ही पकाएँ। तो हमने बाद में थोड़ा सा मसाला मेरा पक गया था तो मैंने इसमें डाला है कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च फ्रेंड इसलिए डाला है थोड़ा कलर आने के लिए। हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है तो जो हमने दूध में पनीर डाला था वो दूध से पनीर को डाल देंगे कढ़ाई में और अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड वैसे तो सब कुछ पका हुआ है, वैसे पकाने का ज़रूरत नहीं है, बट हल्की सी बिल्कुल स्लो आंच में अब हम इसको दो मिनट के लिए पकने देंगे और कोई पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे। इतनी ग्रेवी है उसमें कि उसमें कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और आप लोग ध्यान रखिए क्योंकि मैंने पहले नमक डाल दिया था जब हम टमाटर और प्याज वगैरह को फ्राई किए थे ना मसाला का, तब उसमें डाल दिया था, इसलिए अभी उतना नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और हमने अब कस कसमी कस्तूरी मेथी हमारे पास है तो थोड़ा टेस्ट के लिए हम कस्तूरी मेथी डालेंगे तो थोड़ा सा टेस्ट पनीर का ज़्यादा आता है होटल रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट के लिए। तो अभी मैं इसको ढक के बिल्कुल स्लो आंच में रख देंगे। फ्रेंड अब ये हमारा यहाँ पे हम घी गरम कर रहे हैं, दो बड़ा दो चम्मच घी गरम किए हैं, उसमें डाल दिए हैं आठ दस काजू और इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब पनीर का टेस्ट तो तभी आएगा, इसलिए इसका काजू का तड़का लगाऊँगी तब। वैसे पनीर मेरा रेडी हो चुका है, बस तड़का लगाने को बाकी है। तो फ्रेंड ये हमने तड़का लगा दिया। अब इस पनीर को क्या कहना, बहुत ही टेस्टी और हमारा देख सकते हैं देखने में कितना टेस्टी लग रहा है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और बहुत अच्छा ये पनीर बहुत महँगा मिलता है होटलों में। और हमने डाल दिया थोड़ी सी कस्तूरी मेथी, वो बाद में डाली है क्योंकि टेस्ट के लिए। और हम इसको रोस्ट करके रखे थे, तो रोस्ट करके रखे रखे हैं तब डालें, उसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। और ये हमने थोड़ी सी धनिया ज़्यादा नहीं थी मेरे यहाँ पे तो हमने थोड़ी सी धनिया डाली है, ज़्यादा धनिया नहीं डाली है, ख़त्म हो चुकी थी। तो सब थोड़ा थोड़ा जो घर पे था मैंने उसी से बनाया, ज़्यादा नहीं बनाया क्योंकि मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद आई थी इसलिए हमने बनाया। तो फ्रेंड देखें हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो चुकी, मुझे देखने में इतनी प्यारी लग रही है।
मैं कभी आ, मतलब अभी एक बार बनाई थी तो हस्बैंड को पसंद आई है तभी मैंने आज बनाई कल बनाई थी तो आज मैंने उसका वीडियो बना लिया। और वैसे मैं मटर पनीर ही बनाती हूँ shahi paneer कभी नहीं बनाया होटलों में खाया है शादियों में खाया है। तो आज मैंने घर पे फाइनली बना लिया shahi paneer बहुत अच्छा बना है आप देख सकते हैं। देखने में ही प्यारा लग रहा है तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। होटलों से अच्छा घर पे और सस्ता भी पड़ता है। तो फ्रेंड अब हम बना रहे हैं चटनी पुदीना और अमिया और चार पाँच मिर्च और टमाटर और धनिया थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। तो हम चटनी बना रहे हैं, उसमें डालेंगे दो आ, मीठा भी बनाना है, खट्टा मीठा और पुदीना की चटनी बना रहे हैं ना तो थोड़ी सी डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे चीनी और लाल नमक डाल, लाल के और डाल के इसको मिक्सी में पीस लेंगे। चटनी हमारी पीस चुकी है, अब हम बना रहे हैं रोटी फ्रेंड। तो रोटियाँ हम जल्दी जल्दी बना लेते हैं। आप लोगों से बात करना है फ्रेंड, प्लीज़ फ्रेंड आप लोग कहाँ से देखते हैं हमारे वीडियो, कहाँ कहाँ से देखते हैं, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए और हमारे वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और हमारे चैनल में नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों के यहाँ गर्मी कितनी हो रही है, आप लोग कहाँ से देख रहे हैं। हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा गर्मी फ्रेंड की बर्दाश्त से बाहर है, पर क्या करें, हम औरतों को खाना तो बनाना पड़ेगा। तो फाइनल हमारा खाना बन के रेडी हो चुका। तो देख सकते हैं पनीर कितना आ यमी है और हम खाना लगा रहे हैं आप लोगों के ही लिए। <laughs> तो ये देखो हमारी पुदीने की चटनी है, धनिया नहीं थी ज़्यादा इसलिए हरी नहीं है। तो ये हमारी पुदीने की चटनी है, बाकी वो सब्जी है और हम खाना लगा रहे हैं घी में, क्योंकि घी लगा रहे हैं और खाना लगा रहे हैं फ्रेंड। तो आप लोग प्लीज़ प्लीज़ हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा। थोड़ा सा प्याज रख दिए हैं और ये आ जाइए फ्रेंड, आपके लिए थाली रख के तैयार हो गई है हस्बैंड के लिए और पिताजी के लिए मैंने ये थाली लगा दी है। तो I hope हमारा वीडियो पसंद हमारा वीडियो पसंद आया तो like comment share bye bye. फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।